दोस्तों, हमारी bollywood industry के दमदार सुपर डुपर हीरोज की अक्सर फिल्मोग्राफी और बायोग्राफी की बात तो चलती रहती है, लेकिन आज हम इनसे जुड़े कुछ ऐसे राज आपको बताने जा रहे हैं जिनकी वजह से इनको जेल की हवा खानी पड़ गई थी। हाँ, वैसे क्या आप जानते हैं कि इन सेलिब्रिटीज ने ऐसा क्या कर दिया था जिसकी वजह से इन्हें जेल की सलाखों को भी देखना पड़ा था? और ऐसे कौन-कौन से सितारे हैं जो जेल के दर्शन कर चुके हैं, क्या आप जानते हैं? अगर नहीं तो चलिए हम आपको बताते हैं इस वीडियो में। नंबर वन, फरदीन खान। दोस्तों, हमारी लिस्ट में सबसे पहले नंबर पर बात करने जा रहे हैं bollywood के चॉकलेटी बॉय फरदीन खान की। जी हाँ, ये अपने दौर के चॉकलेटी बॉय रह चुके हैं। इसके अलावा इनके डैशिंग लुक और दमदार एक्टिंग से लोग तो इनको पसंद करते ही थे, साथ ही साथ इनकी मासूम और मुस्कुराते हुए फेस से कई दीवाने भी इनके बन गए थे। हाँ जी, अरे नाना, दीवानियों के दिल में बस चुके थे। इनके चेहरे से तो ये नहीं लगता कि ये कुछ ऐसा कारनामा कर सकते हैं जिससे इनको जेल की हवा खानी पड़े, लेकिन भाई साहब कहते हैं ना, चेहरे से लोग को नहीं पहचाना जा सकता, तो बस वही इनका हाल है। दरअसल 2001 में एनसीबी के कुछ मेंबर्स ने इनको किसी ड्रग डीलर के साथ देख लिया था और वही जब गौर फरमाया गया तो पता चला कि भैया जी ड्रग्स खरीद रहे थे। पुलिस के स्टेटमेंट की माने तो भैया जी ने ड्रग डीलर से कम से कम दो किलोग्राम कोकेन खरीदा था, जिसकी वजह से इन्हें छह महीने की सजा दी गई। इसके अलावा इनको रिहैब सेंटर जाने का भी ऑप्शन दिया गया, लेकिन ग्यारह सालों तक इनका केस ऐसे ही चलता रहा। वो इसलिए कि कोर्ट इन्हें सजा देती और ये सजा के खिलाफ अपील कर देते। आखिर में इन्होंने रिहैब सेंटर को ही अपना लास्ट ऑप्शन माना और वहां चले गए। खैर कुछ भी हो, इस कारनामे से इनका फिल्मी करियर पूरी तरह से तबाह हो गया। नंबर टू, साहिनी आहूजा। दोस्तों, अब जिस सेलिब्रिटी की हम बात करने जा रहे हैं, अगर आप उसके फैन होंगे तो ये खबर सुनते ही ये उनकी नजरों से बिल्कुल ही चले जाएंगे। शाहिनी आहूजा वैसे तो कई सारी फिल्मों में अपनी दमदार एक्टिंग को दिखा चुके हैं, लेकिन इनको इनकी पहचान गैंगस्टर फिल्म से ही मिली थी। इस फिल्म में इनको इतना पसंद किया गया कि हर कोई इन्हें अपनी फिल्म में लेना चाहता था, लेकिन जब से इनकी गिनती एक रेपिस्ट के तौर पे होने लगी तभी से इनकी कहानी पूरी तरह से पिट गई। जी हाँ भाइयों, 2009 में इनके ऊपर रेप का इल्जाम लगाया गया। असल में इनके घर में एक मेड काम किया करती थी। उस मेड का कहना था कि साइनी ने उसके साथ जबरदस्ती की है और जब ये बात हर जगह फैल गई तो भैया इनके करियर की तो बैंड बज गई। वेल, इन्होंने अपने आप को कई बार बेगुनाह दिखाने की कोशिश की, लेकिन इनका तो फैसला हो चुका था और इनको सात साल के लिए जेल की सजा भी हो गई थी। लेकिन सिर्फ तीन महीने तक ये जेल में रहे और उसके बाद इन्होंने अपने ऊपर लगे सारे इल्जामों को झूठा साबित कर दिया। साथ ही उनकी मेड ने भी साहिनी पर लगाए गए इल्जामों को वापस ले लिया, लेकिन उसके बाद इनका bollywood करियर पूरी तरह से तबाह हो गया। हालांकि इसके बाद इन्होंने bollywood में आने की कोशिश तो की, पर इनका करियर इतना डूब गया कि इनको bollywood से टाटा बाय बाय करना ही पड़ा। नंबर थ्री, salman khan.
अब दोस्तों इस लिस्ट में बारी आती है सल्लू भाई की। जी हाँ, अब क्रिमिनल रिकॉर्ड्स की बात चल रही है तो बॉस salman khan कहाँ पीछे रह सकते हैं। ये जिस तरह अपनी फिल्मों में मुजरिमों को पकड़कर हवालात में स्वाद चखाते हैं, उसी तरह इन्होंने भी हवालात को खूब स्वाद चखा है। खैर देखा जाए तो आज ये bollywood की वो हस्ती हैं जिनकी जगह कोई नहीं ले सकता, पर जेल का सफर इन्होंने कैसे तय किया ये जानते हैं। बता दें कि इन पर सबसे पहला केस तब लगा जब ये अपनी फिल्म हम साथ साथ है की शूटिंग कर रहे थे। तब इन्होंने शूटिंग के दौरान काले हिरण पर फायर कर दिया था, जिसकी वजह से दो हिरण मर गए थे, जो कानूनी जुर्म था, इसलिए इनको पांच साल की सजा दी गई थी। लेकिन भाइयों salman khan को सल्लू भाई ऐसे ही थोड़ी ना कहा जाता है। सल्लू भाई ने अपनी पहचान कदम दिखाया और महज तीन दिन के अंदर जेल से बाहर आ गए। इसके अलावा एक बार इनके ऊपर इल्जाम लगाया गया कि इन्होंने नशे में टल्ली होकर सड़क पर सो रहे गरीबों के ऊपर अपनी कार चढ़ा दी थी, लेकिन इन्होंने इस केस में साबित करके दिखाया कि इसमें इनकी कोई गलती नहीं थी, क्योंकि कार इनका ड्राइवर चला रहा था। अब भाई कहते हैं ना, आसमान से गिरे खजूर पर अटके, इनके साथ भी वही हुआ। जैसे तैसे ये इस केस से बच तो गए, लेकिन फिर ये हथियारों के मामले में फंस गए। खैर अब इनकी बात करेंगे तो पूरी वीडियो इन पे ही खत्म हो जाएगी, इसलिए चलिए आगे बढ़ते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारी वीडियो को लाइक नहीं किया तो जल्दी से लाइक कर दो यार। नंबर फोर, संजय दत्त। अब दोस्तों जिसकी हम बात करने जा रहे हैं, अगर देखा जाए तो उन्हें क्रिमिनल रिकॉर्ड की लिस्ट में सबसे ऊपर माना जाता है। जी हम बात कर रहे हैं संजय दत्त संजू बाबा की। जिस तरह से फिल्में धमाल मचाती हैं, उसी तरह से संजू बाबा ने कई बार बमों और बंदूकों से धमाल मचाया है। दरअसल उन्नीस सौ तिरानवे में लगातार हुए बम धमाकों में कई हस्तियों के नाम भी आए थे, जिसमें सबसे ऊपर इनका नाम था। यही नहीं, इनके पास वो हथियार भी बरामद हुए थे जिसका इस्तेमाल बम धमाकों में किया गया था। हालांकि इनका कहना था कि इन्होंने अपने परिवार की सुरक्षा के लिए इन हथियारों को रखा था। इन्होंने कोर्ट में भी कहा कि लोगों की बातों में आके उन्होंने ये किया था। वेल, इनको कई बार जेल डाल दिया गया था, लेकिन ये अपनी सोर्स से जमानत करा लिया करते थे। लेकिन दिसंबर उन्नीस सौ पंचानवे में इन्हें दोबारा गिरफ्तार कर लिया गया, जिस पर इनके पिता के लाखों कोशिशों के बाद भी इन्हें रिहाई नहीं दी गई। लगातार हाथ पैर मारने के चलते आखिरकार दो साल बाद उन्नीस सौ संतानवे में इन्हें रिहाई मिल गई थी, लेकिन तब तक इनका फिल्मी करियर पूरी तरह से डूब चुका था। लेकिन बॉस अब बात करें संजू बाबा के फैन फॉलोइंग की, तो बाकी सुपरस्टार से इनकी कम थोड़ी ना है, बल्कि इनकी दीवानगी तो लोगों में दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। Number five, john Abraham. दोस्तों हमारी लिस्ट में एक ऐसा खिलाड़ी आया है जिसके चेहरे को देख के तो कोई भी नहीं कह सकता कि इनका भी कोई क्रिमिनल लिस्ट हो सकता है। हाँ, john Abraham की दीवानगी और लोगों के बीच इनकी इमेज कुछ इस तरह से पसंद की जाती है कि कोई उन्हें ना पसंद करे ऐसा हो ही नहीं सकता। वेल, इनके जेल के सफर की बात करें तो भैया इन्हें बाइक राइडिंग का शुरू से ही शौक है। बात है दो हज़ार छह की, जब ये रात में अपनी बाइक पर सवार होकर धूम मचा रहे थे। अचानक इनकी गाड़ी के सामने दो साइकिल वाले आ जाते हैं और इनकी गाड़ी से उनका एक्सीडेंट हो जाता है। जिस तरह दूसरे गुनहगार अपनी सजा से बचने के लिए फरार हो जाते हैं, जॉन ने भी वैसा ही कुछ किया, बल्कि जॉन ने उन दोनों को समय से हॉस्पिटल पहुंचा दिया। john Abraham से जब पूछा गया तो उन्होंने बिना कुछ सफाई दिए सीधे अपनी गलती को मान लिया और सजा के तौर पर यह जेल भी चले गए थे। इन्होंने खुशी खुशी अपनी सजा को मान लिया था। वैसे देखा जाए तो जॉन bollywood के इकलौते ऐसे एक्टर हैं जिन्होंने अपनी सजा से बचने के लिए अपने हाथ पैर नहीं फेंके थे, बल्कि पंद्रह दिन जेल में बिताए थे।
लेकिन जब इनके गुड बिहेवियर और ईमानदारी के बारे में कोर्ट ने सोचा तो उनको भी लगा कि ऐसे ईमानदार एक्टर को तो बेल होनी चाहिए। तो पंद्रह दिन के बाद john Abraham को बेल दी दी गई। वेल, ये बंदा तो यार रियल में हीरो है सच में। तो दोस्तों ये थे कुछ ऐसे कलाकार जिन्होंने जेल के भी दर्शन किए हैं। तो कैसी लगी आपको हमारी ये वीडियो कमेंट करके जरूर बताएं और ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियोस को देखते रहने के लिए जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और चैनल पर नए हैं तो बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें।
दोस्तों, आपको स्क्रीन पर दो और वीडियोस दिखाई दे रही हैं, जिसे देखने के लिए स्क्रीन पर क्लिक करें।